नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस powerful motivation YouTube channel पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya niti के अनुसार बताएंगे कि अगर महिला के इन अंगों पर तिल हैं तो ऐसी महिला अपने पति का भाग्य चमका देती है और पूरे घर को मालामाल कर देती है, क्योंकि ये औरतें होती हैं बहुत ही भाग्यशाली और इनके साथ हमेशा देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। और ऐसी औरतें जिस घर में जाती हैं उस घर को स्वर्ग जैसा बना देती हैं। दोस्तों, hindu dharm में महिलाओं को लक्ष्मी माना जाता है। कहा गया है कि जिस घर में औरत की इज्जत होती है वहां देवी देवताओं का वास होता है। इसी तरह महिलाओं के शरीर के कई निशान भी उन्हें भाग्यशाली बनाते हैं। samudrshastr की मानो तो ये निशान उन्हें भाग्यशाली बनाते हैं। कहा जाता है कि जिस भी महिला के ये निशान होते हैं, जिसके शरीर में ये अंग बड़े होते हैं, वो बहुत भाग्यशाली होती हैं और जहां भी वह रहती हैं उसके घर में खुशहाली आती है। आपको बता रहे हैं सौभाग्यशाली महिलाओं के ऐसे ही निशान और अंगों के बारे में। दोस्तों, बड़े बड़े बच स्थल। दोस्तों, महिलाओं के बड़े बच स्थलों का होना सुख, सौभाग्य और धन संपदा की प्राप्ति का सूचक माना गया है। ऐसी महिलाएं बेहद भाग्यशाली होती हैं। दोस्तों, samudrshastr के अनुसार कहा जाता है कि अगर किसी महिला की नाभि के नीचे मस्सा हो तो वह बहुत भाग्यशाली होती है। नाभि के नीचे तिल या मस्सा होना सुख संपन्नता का प्रतीक है। दोस्तों, महिलाओं को भाग्यशाली और धनवान बनाने में उनकी नाभि का बड़ा होना काफी मायने रखता है। महिलाओं में नाभि बड़ी गहरी हो और दाईं ओर मुड़ी हो तो यह उनके लिए शुभ लक्षण माना गया है। samudrshastr के अनुसार कहा जाता है कि जिस महिला की नाभि बहुत गहरी होती है वो महिला अपने परिवार के लिए बहुत लकी होती है। दोस्तों, samudrshastr के अनुसार कहा जाता है कि किसी महिला के नाक के नीचे मस्सा या तिल होना यह माना जाता है कि वह बहुत भाग्यशाली होती है। वह अपने परिवार के लिए बहुत ही खुशहाली लाती है। और दोस्तों, जिन महिलाओं की पैरों की उंगलियां एक बराबर लंबी होती हैं और अंगूठा चौड़ा और गोल होता है वो बहुत ही किस्मत की धनी होती हैं। दोस्तों, samudrshastr के अनुसार कहा जाता है कि जिस महिला के माथे के बीचों बीच तिल होता है वह बहुत ही सौभाग्यशाली होती है। ऐसी महिलाएं पति के लिए बहुत ही लकी होती हैं। और दोस्तों, जिन महिलाओं के लंबे बाल होते हैं वो भी बहुत भाग्यशाली होती हैं। यही कारण है कि देवी की प्रतिमाओं में उनके लंबे बाल दिखाए जाते हैं। लंबे बाल शुभता और भाग्यशाली होने के प्रतीक माने गए हैं। और दोस्तों, जिन महिलाओं की जंघाएं पुष्ट और मार्शल युक्त होती हैं वो भी बहुत ही भाग्यशाली होती हैं।
ऐसी औरतें एक तरह से देवी लक्ष्मी का ही स्वरूप होती हैं। ऐसी महिलाएं बहुत ही धनवान होती हैं, इनकी किस्मत सदैव चमकती रहती है। और दोस्तों, जिन महिलाओं के लंबे और मुलायम पैर होते हैं, ये माना जाता है कि माता लक्ष्मी के समान शुभ होते हैं, क्योंकि दोस्तों माता लक्ष्मी के भी पैर लंबे और मुलायम होते हैं। और दोस्तों, आज हम आपको एक जरूरी जानकारी देना चाहते हैं। दोस्तों, यदि आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, बहुत सारा धन इकट्ठा करना चाहते हैं, तो सदैव आपको सुबह उठते ही देवी लक्ष्मी की पूजा अवश्य करनी चाहिए। और दोस्तों, ऐसा करने से आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं आएगी और माता लक्ष्मी की कृपा सदैव आप पर बनी रहेगी। यदि आप दोस्तों अपने जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको रोजाना माता लक्ष्मी को याद करना है। तो दोस्तों, अभी कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी लिखना बिल्कुल भी मत भूल। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।